कच्छे कीमे की कोलू कबाब बहुती सौक्ट और नरम होते हैं तो क्यों ना आप लोग भी इस बार रमजान की अफ्तारी में ज़रूर बनाए तो बस मैंने भी आदा कीलो कीमा लेके आई थी और उसको मिक्सर में डबल पीस ली थी पीसने के बाद मैंने इसमें अदरक लसन का पेश्ट और हरी मिर्ची दूर्दरी पीस ली थी गरम मसाला हल्दी पौडर लाल मिर्ची पौडर धन्या पौडर और चाट मसाला इन सब को इसमें डालूगी नमक, स्वाद अनुसार, फिर उसके बाद मैं डालूँगी काली मिश पॉडर होती है, सफेद वाली वो डाल दूँगी मैंने एक कांधा काट के रखी थी, बारिक बारिक इनको भी डाल दूँगी और मैंने सिमला मिर्ची दो तरीके के लिए थी, एक लाल और एक पी हरी वाली इनको डाल दूँगी और मैं कोतमीर काट के डाल दी और उसके अंदर भूंजा हुआ बेसं डाल दूँगी इनको डाल के अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद गोलू कबाब में कोली की भगार की बहुत जरूरत होती है क्योंके टेस उसी से आता है और बहुती नरम, सौफ्ट और सबजी या जो हाथ में लगती है ना कोलू कबाब की बहुरी मज़े की होती है तो आप लोग इस रेसिपी को जरूर ट्राय करना बैटर को मैंने चार घंडे के लिए बना के रख दी थी उसके बाद मैंने आपको चले बनाते हैं गोलू कबाब तो शेप देने का था तो मेरे पाँ श्ट्रो था मेरे पैंसिल थी तो आप लोग किसी से भी बना सकते हैं तो मेरे साथ हिसाफ से मेरे पाँ श्ट्रो था तो उससे अच्छा बनता था गोलू कबाब तो मैंने गोलू कबाब बनाना शुरू कर दी थी गोलू कबाब की खास्यत यह होती कि पूरा शेप इना उसका मोटा होता है और छोटा होता है और फ्राइ होने में बड़ा मजे का होता है और तो बस मैंने ऐसी तरह से गोलू कबाब साब बना लूँगी बनाने के बाद मैंने इसको गरम तेल करी और थोड़े से तेल के अंदर इसको मैं डाल दूँगी कबाब को और छोटे छोटे ये गोलू कबाब कितने अच्छे लग रहे और कलरफुल दीख रहे हैं इसी तरह आप लोगों को मेरी वीडियो भी पसंद आती है तो प्लीज लाइक कर दो, सस्काइब कर दो और प्यारा सा कमीन कर दो और ये कबाब पे खासियत है कि ये जटपट बन जाती है विसलिफ हमें इसे 10-5 मिनट के लिए फ्राइ करना होता है जटपटे तीखे कलरफुल कबाब बन के रेडि हो गए तो कबाब बन के मेरे रेडि हो गए ते मेरे पास सीजलर वाला तवा था तो मैंने इसमें जड़ा सा तेल गरम कर ली पहले सबसे पहले तवे कोई दम गरम कर ली थी हीट हो गया उसके बाद मैंने जरा सा तेल डाली हूँ और उसके बाद मैंने कान्दे को डाल दी थी अच्छे से इसको लाल करने तो रखना नहीं बस ऐसी सद रख देना है और उसके बाद कबाब रख देना है रखने के बाद एक एक पीस उटा जब कबाब अच्छे से गरम ह जाए स्मोकिंग जैसे फ्लेवर आजाए सीजलर जैसे तो यह मेरे सीजलर गोलू कबाब बनके रैडियो के एक एक कबाब खाएं और मजे लें उसी तरह मेरे वीडियो को भी लाइक कर दो कर दो